Hello and welcome to all dear students. आप सभी का ढेर सारा स्वागत है आज के इस session में, जो कि बड़ा ही स्पेशल है, आप सभी लोग के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज जो मैं डिस्कस करने वाला हूं आप देख सकते हैं वो है पजल। पजल के कुछ बेहतरीन क्वेश्चंस, चूंकि हर एग्जाम में यहाँ से सवाल बनते हैं, तो मैं एक जगह लेकर आ रहा हूँ पजल के सवाल। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि आज जितने भी क्वेश्चंस मैं कराऊं उनको आप लास्ट तक सॉल्व कीजिए, देखिए कि आपकी तैयारी अभी किस लेवल पर है और कितनी तैयारी करने की आवश्यकता है। तो हर एक क्वेश्चन बहुत ही प्यारा है और सबसे अच्छी बात इस session की ये है कि हर सवाल जो पजल का है वो हर एक टाइप के क्वेश्चन को कवर करेगा। मतलब जितने भी टाइप ऑफ क्वेश्चंस होते हैं, मैं एक आध टाइप बता देता हूँ। जैसे कोई कंपैरिजन बेस्ड पजल होगी तो कंपैरिजन बेस्ड पजल भी मैं यहाँ पर लेकर आया हूँ। हो सकता है कि डे डेट बेस्ड पजल हो, मंथ बेस्ड पजल हो, ये सवाल भी यहाँ पर मैं आपको कराऊंगा आज। इसके अलावा अगर मान लेते हैं कोई सवाल अगर बनता है किस चीज़ से, क्लासिफिकेशन बेस्ड पजल से, जो रिसेंटली अभी LIC AO के प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में मिला। जैसे कि हमारे पास क्या थे, तीन कैटेगरीज थी, एग्जीक्यूटिव की, एचआर की और फिनांस की, उसमें लोगों को अरेंज करना था। तो इस तरीके के सारे क्वेश्चंस आज के इस session में मैं दिखाने वाला हूं आपको और सॉल्व भी कराऊंगा साथ ही साथ। लेकिन पहले आप इसको जरूर सॉल्व करें, फिर मैं आपको बताऊंगा कैसे आसानी से इन क्वेश्चनों को सॉल्व किया जा सकता है। तो आपके स्क्रीन पर पहले मैं ये डेटा दे रहा हूं जहां पर कुछ इंफॉर्मेशंस हैं, एक जगह रखने पे क्वेश्चन बड़ा हो सकता था इसलिए ऐसे किया है। सिक्स बॉटल्स जिनका नाम हमारे सामने है वो क्या क्या है, P Q R S T U have different quantities of water but not necessarily in same order लिखा है। तो हमारे पास ये छः बॉटल हैं, इनको हमें अरेंज करना है जिसमें पानी की मात्रा अलग अलग है। अब ये रहा डेटा, एक बार थ्रू आउट इसको रीड आउट कीजिए, क्योंकि हमेशा सेटिंग और पजल का जो लाइन है वो हम आपको बता दें, चूंकि स्टेटमेंट बेस्ड है इसलिए थॉरली एक बार सब कुछ रीड जरूर करना होता है। इससे क्या होगा, डेटा में कनेक्शंस ढूंढ पाएंगे आप। अदरवाइज क्या होता है, अगर आप कुछ बना ले गए और कनेक्शन नहीं मिला तो आप बहुत बीच में फंसे हुए महसूस करते हैं कि अब क्या करूं। इसलिए read first, find connections and then solve. बहुत आसान हो जाएगा इस प्रोसेस से आपका प्रश्न को सॉल्व करने का तरीका। तो आइए पहले सॉल्व कीजिए आप, फिर मैं बताता हूँ कैसे सॉल्व करना है।
तो अगर आप इस क्वेश्चन को देखें तो ये सवाल कंपैरिजन का भी एक तरीके से आपको देखेगा, क्योंकि क्या लिखा है, कह रहा है कि P के पास R से ज़्यादा चीज़ें हैं लेकिन T से कम है। तो अब ये जो क्वेश्चन हुआ डियर चैम्प्स, ये क्या हो गया, कंपैरिजन का हो गया। और कंपैरिजन के क्वेश्चंस अभी आप देख रहे हो ढेर सारे एग्जामिनेशंस में लगातार पूछे जा रहे हैं। अब इसको सॉल्व कैसे करें, तो बड़ा सिंपल है, जो डेटा दिया है उस पर फोकस रहता है। P के पास R से ज़्यादा है पानी, है ना, लेकिन P के पास T से कम। बट जब भी इस्तेमाल होगा एंड जब भी इस्तेमाल होगा पहले व्यक्ति की बात होगी, यानी P के पास T से कम पानी है, ऐसा। फिर कहता है S has more than R, S के पास R से ज़्यादा है पानी, but less than T, T से कम है, विच डू या which does not have the highest quantity of water. T के पास हाईएस्ट नहीं है, विच का मतलब हमेशा सेकंड एलिमेंट, यानी T हाईएस्ट नहीं है, T के आगे भी हो सकता है एक या दो पॉसिबिलिटी बने। आगे U has more than Q, U के पास Q से ज़्यादा है बट लेस देन R, लेकिन R से कम है। देखिए तो एक बात जो आ रही है वो कनेक्शन वाली, वो हमें मिलती हुई नज़र आ रही है। क्या है भाई कि वो ये है कि R is less than, sorry greater than U, U is greater than Q है, और R is less than these three elements T P S। चूंकि T हाईएस्ट नहीं है तो बस मुझे ये जानना है कि P या S में से कौन ज़्यादा है। P अगर ज़्यादा है तो P फर्स्ट पे आ जाएगा, S ज़्यादा है तो S फर्स्ट पे आएगा, ऐसा हम कोशिश करेंगे। फिलहाल ये तीन पोजीशंस फिक्स हो गई हैं इधर से। यहाँ से जो आगे की तीन पोजीशंस हैं वो TPS के लिए बची हुई हैं, जिसमें S यहाँ नहीं हो सक-, सॉरी T यहाँ नहीं हो सकता, इन्हीं दो पोजीशंस पे एक होगा। तो छह पोजीशंस हमने फिक्स कर दी। अब देखिए कहता है the bottle with the second lowest quantity of water has 120 ml, यानी वो यू की बात कर रहा है। एंड द सेकेंड हाईएस्ट की वैल्यू जितनी है वो कितनी है, वो 150 है, यानी इसके बीच वालों की वैल्यू 150 और 120 के बीच में होगी और इसकी वैल्यू जो होगी 150 से ज़्यादा होगी। फिर कहता है none of the bottle has have more than 155 ml of water, यानी इस वाले की वैल्यू ज़्यादा से ज़्यादा 155 या उससे कम एक सौ चौवन तक हो सकती है, मतलब एक सौ इक्यावन तक हो सकती है। मैक्सिमम इतना ही जाएगा 155, इससे ज़्यादा नहीं जा सकते हम, ठीक है। And S do not have the third lowest quantity of water, यानी एस को आप यहाँ नहीं रख सकते। देखिए एस को यहाँ रख नहीं सकते, तो अगर मैं एस को यहाँ रखता हूँ तो मुझे यहाँ टी रखना पड़ेगा और यहाँ पी रखना पड़ेगा, ये पॉसिबिलिटी है। या फिर मैं एस को यहाँ रखता हूँ तो यहाँ पर टी पी की वैल्यू बन सकती है कुछ इस तरीके से। अब देखिए यहाँ जो कंडीशंस बनी हैं उसके हिसाब से टी और T is greater than P है, T is greater than S भी है। एक मिनट जरा ध्यान से देखा जाए इस पर क्या लाइन बनी है कि T P has more than R but less than T, S has more than R but less than T which does not have highest quantity of water, ठीक है। फिर यहाँ U has more than Q but less than R, लेकिन आर से कम है। अब देखो अगर मैं ये फिक्स करता हूं तो देखिए यहीं पर मुझे टी रखना पड़ेगा और पी एस को यहाँ रखना पड़ेगा, वो पॉसिबल नहीं है। यानी कुछ संभावनाएं इसमें सात है, सात बॉटल हैं या छः बॉटल हैं, एक बार जरूर देख लेंगे वैल्यूज़ जो होंगी पीछे जाकर, लेकिन नहीं है कि वहाँ पर फिर पीछे जाएंगे तो ये डेटा हमारा फिल नहीं हो पाएगा। एक, एक, एक वैल्यू अगर मैं यहाँ से और बढ़ा लेता हूँ तो मुझे जहाँ तक दिख, दिख रहा है वो सात थे क्या, चेकआउट कर लेंगे क्योंकि एक दो तीन चार पाँच छः की वैल्यू मिल रही है बाय द वे। तो यहाँ से अगर हमने देखा ये वैल्यू पुट करके तो यहाँ तो फिर एस पी ही लिख, लिख रहा है और टी को उसने बोला does not have the highest quantity of water, तो टी को अगर मैं सेकंड पर भी रखूँ तो ये वैल्यू तो भैया यहीं आएगी क्योंकि आर इन दोनों से छोटा है, तो बट ऑब्वियसली इसके बाद ही यू और क्यू आएगा, तीन ही बच रहा है। तो क्या क्या पोजीशनिंग बन सकती है अब देखते हैं। अगर मैं टी को यहाँ रखता हूँ, ठीक है, तो T is greater than P भी है तो मुझे फिर पी एस को इधर ही रखना पड़ेगा, कोई सब और चारा बन नहीं रहा है। फिर अगर मैं टी को यहाँ रखता हूँ तो यहाँ पर मैं पी और एस को रख सकता हूँ, ये होगा नहीं तो एस पी रख सकते हैं, लेकिन फिर वही बात हो जा रही है कि टी हाईएस्ट आ रहा है। तो एक बार जरा पीछे देखेंगे कि क्या छः हैं या सात हैं और फिर आ जाएंगे इस प्रश्न पे। सिक्स ही बॉटल है, चलो अब सिक्स बॉटल है तो फटाफट मैं इसको रखने की कोशिश करता हूँ, एक अरेंजमेंट बना देता हूँ, क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी है P is more than R.
but P is less than T. उसी तरीके से S has more than R but less than T, ठीक है। T which is not highest बोला ही है। फिर वही बोला गया कि यू हैज़ मोर देन क्या है, Q but less than R, कुछ इस प्रकार। तो ये वैल्यू तो हमारे पास इस तरीके की फिक्स आ रही है, लेकिन ये जो टी का प्रॉब्लम आ रहा है उसको हमें थोड़ा सा रिजॉल्व करने की आवश्यकता है। और ये कैसे होगा, अगर कहीं कोई वैल्यू दी हो तो समझ में आए। The bottle which has second lowest ठीक है, सेकेंड हाईएस्ट ठीक है, none of the bottle have more than ठीक है, एंड एस डज नॉट, अच्छा द थर्ड लोएस्ट है, मैं थर्ड हाईएस्ट पढ़ रहा हूँ तब से, इसलिए इसके चक्कर में फंसा हूँ। ये क्या है, थर्ड लोएस्ट नहीं होना चाहिए। अब मैं उसको हाईएस्ट पढ़ा था इसलिए मैं वहाँ पर हाईएस्ट पे रख रहा हूँ बार बार, शायद यही मिस हो गया, लोएस्ट हो गया ना, तो लोएस्ट वैसे भी आर होगा, ठीक है। अब बन जाएगा फटाफट। देखो तो यहाँ पर मैं टी को रखूंगा, ठीक, चूंकि टी पी से बड़ा है, टी एस से बड़ा है, एस और पी में कौन हाईएस्ट है ये हमको एग्जैक्टली नहीं पता है, तो हम ऐसे कर सकते हैं कि हम एस और पी को यहाँ रखें। कहानी कहीं फंस जा रही है यार, कैसे फंस रही है वो देखो, क्योंकि टी दोनों से ही बड़ा है, पी से भी बड़ा है, एस से भी बड़ा है, तो इसको यहीं रखना पड़ेगा। एंड ये लिख रहा है कि T does not the highest quantity of water, क्योंकि विच जब भी यूज़ हो रहा है वो इस व्यक्ति के लिए यूज़ हो जा रहा है। अगर मैं पढ़ूँ S has more than R but less than T which does not have highest, तो यहाँ पर वही कहानी फिर बस रही है, S has more than R but less than T, same बात है। फिर वहाँ पर वो देखिए P has more than R but less than T, और इस केस दोनों केसेस में पी एस टी से छोटे हो जा रहे हैं। पी एस के बीच में हम बात कर सकते हैं कि भाई चलो पी एस इस तरीके से बनेगा और टी यहाँ आएगा, ये दोनों तो यही बन सकते हैं, यही बन सकते हैं। चलिए एक बार इसके क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे तो शायद क्लैरिटी मिले, लेकिन यहाँ पर हमारे पास ये वैल्यू आई है कि ये 120 होगा और ये 150 होगा और मैक्सिमम 155 जा सकते हैं। तो सवाल क्या है इसका, what may be the quantity. अच्छा देखो यार, वो यू एक मिस हो रहा है जो हमारे पास यहाँ पर है, तो लाइन मैं पांच ही बना रहा हूँ क्या, बार बार पांच लाइन बना रहा हूँ क्या? देखो जरा, मैंने ऐसे बनाया था आर, फिर हमने यू बनाया था और ये क्यू बनाया था, ठीक है। तो तीन तो ये हो गया, चार पाँच छः सात लोग हैं यार, वो सिक्स गलत लिखा हुआ है क्योंकि यू भी तो है। अब ये टी और यहाँ पी एस पी एस कर सकते हो आप, और यहाँ पर यू देखो, यही डेटा में वहाँ पर सिक्स की जगह सेवन करो, लेकिन यहाँ पर ये लाइन आ रही है, यू तो लास्ट में है। नहीं, कुछ तो डेटा एरर आ रही है इस इस केस में, क्योंकि जो भी वैल्यू आएगी वो कुछ इस प्रकार की होगी, आर यू क्यू, और यहाँ क्यू यू हो गया 120। या फिर इसको ऐसे भी कर सकते हैं, इसकी एक और संभावना बन सकती है कि P यहाँ पर ग्रेटर देन R हो, P has more than R less than T, फिर S is has more than R but less than T। तो अगर ये संभावना बन रही है तो R से आगे ही सारी बातें हो रही हैं।
ये देखने वाली बात हो गई यार कि कहाँ ये डेटा फंस रहा है। तो अगर ये देखा जाए तो दोनों ही इनसे आगे ही जाएंगे, तीनों इनफैक्ट इनसे आगे जाएंगे हंड्रेड परसेंट। तो अब मैं पी आर को यहीं पर रख सकता हूँ, पी एस पी एस, और इसको यहाँ टी करना पड़ेगा यार, और कोई चार चांस बचता नहीं है। और ये वैल्यू कितनी आ रही है, वन हंड्रेड फिफ्टी। तो उस हिसाब से क्वेश्चन का था यू का मे भी क्या वैल्यू होगा, तो what is the quantity of U. अब देखो एक सौ सत्तावन और एक सौ उनसठ होगा नहीं, एक सौ बावन तिरपन, यानी आइदर ए और बी, यानी कि ये आगे की तरफ रख रहा है, वैल्यू को आगे की तरफ रख रहा है। चलेंगे डेटा की तरफ जाएंगे, कुछ तो डेटा में यहाँ पर लिखने में कुछ त्रुटि हुई है। यहाँ P has more than R but less than T, S has more than R but less than T, ये जो कहानी यहाँ बन रही है उसके हिसाब से। उसके बाद कहता है U has more than Q that has, अच्छा लेस देन आर, ये दैट हैज़ है, ओहो बट हैज़ नहीं है, दैट हैज़ है। तो देखते हैं, आ जाओ एक बार और देख लेते हैं भाई, लास्ट चांस है इसको इस तरीके से। P is more than R है बट लेस देन टी है, इसी इसी के हिसाब से ये भी बना है। अब इसको जरा देखते हैं, U has more than Q that has less than R, मतलब Q has less than R है, दैट हैज का मतलब हो गया Q has less than R, ये लाइन अच्छी है दैट हैज, ठीक। तो अगर ये वाली Q has less than R है, ये ये वाली वैल्यू बनी है कुछ इस प्रकार, तो अब इसको सेट किया जा सकता है। देखो ये कहानी अब बनी, यहाँ पर जो मैं ये बना दे रहा था बार बार, वो मैं ऐसे पढ़ रहा था U has more than Q but less than R पढ़ रहा था, बट यहाँ पर है दैट हैज, दैट हैज का कनेक्शन क्यू से है। तो जब ये बनेगा तब आया, देखो कितना एरर हो रहा है बार बार, तीन बार हम लोगों ने चेक करा, यहीं फंस जाती है कहानी। अब बन जाएगा, देखो कैसे बन जाएगा भाई, क्योंकि यू बड़ा है क्यू से, आर बड़ा है क्यू से, तो R is greater than Q हो जाएगा हंड्रेड परसेंट। फिर यहाँ से देखिए, क्योंकि टी टॉलेस्ट नहीं हो सकता, तो ठीक है ये बात है कि पी एस पी एस को हम यहाँ रखेंगे, टी टॉलेस्ट नहीं होगा तो टी यहाँ आ जाएगा, लेकिन फिर यू यहाँ पर सबसे टॉलेस्ट होगा, तो ये वाली भी कहानी जस्टिफाई हो जाएगी। अब बन गया, तो सेकंड और सेकंड इधर से दोनों की वैल्यू ये थी, तो 155 से ज़्यादा नहीं हो सकता, तो क्या हो सकता है भाई, 155 से लेके एक सौ इक्यावन तक की वैल्यू you की हो सकती है। और पीएस की वैल्यू अभी भी डिफाइंड नहीं है कि कौन सेकंड है, और, और हाँ वो भी आ गया, क्योंकि एस थर्ड लोएस्ट नहीं हो सकता, तो देखो यहाँ से वो भी निकल कर आ गया। तो ये जो वर्ड है एक लाइन की वजह से, एक लाइन छोड़िए, एक वर्ड की वजह से सब खेल हो रहा है। यहाँ पर एस हो जाएगा, यहाँ पर पी, क्योंकि थर्ड लोएस्ट एस नहीं हो सकता, वो भी दिया है। अब बन गया, तो सारा का सारा डेटा अपना फिक्स हो गया। ठीक है बॉस। अब देखो एक सवाल इतना टफ, मैंने वो सारी पॉसिबिलिटीज करी जिससे कि एक आदमी से एरर हो जाती है, और वो है ये। तो यहाँ पर अगर क्यू दैट हैज लिखा है तो क्या मतलब है? Q की बात हो रही है R के रिस्पेक्ट में। U has more than Q but लिखा होता तो वो क्या बोलते, U की बात कर रहे होते R से। जहां तक मैं जानता हूं 95% लोग यहां पर आकर फंसेंगे और आप भी जब शुरू किए होंगे तो यहीं फंस रहे होंगे, इसलिए मैंने भी वहां पर वो सारी कहानियां करके दिखाई जो पॉसिबल हो सकती। क्लियर हो गया सबको? तो U की वैल्यू 155 से 151 के बीच में देखिए ऑप्शन में मिल जाएगा। तो एक सौ बावन होगा, एक सौ तिरपन होगा, ये नहीं हो सकता, यानी आंसर क्या हो जाएगा? आइदर ए और बी। सॉल्व हो गया, ठीक, सारी पॉसिबिलिटीज के साथ। अब ये जो सवाल है ये अभी LIC AO में आया था। ये सवाल है क्लासिफिकेशन का। क्या चीज़ का है? क्लासिफिकेशन, जिसमें हमारे पास परचेज, मैन्युफैक्चरिंग और सेल्स तीन डिपार्टमेंट हैं। दस लोग हैं जिनको इसमें हमें अरेंज करना है और जो और हर में एटलीस्ट कम से कम तीन तो होने ही चाहिए, तीन से कम नहीं हो सकते, चार पाँच हो जाएं ठीक है, तीन से कम नहीं, ठीक है। आप तीन डिपार्टमेंट को आप सेट कीजिए और फिर सॉल्व कीजिए। तो क्या क्या डिपार्टमेंट्स हैं वो आप उसकी एक टेबल बना लें। जो सबसे कम है वो यही है, सेल्स डिपार्टमेंट है, परचेज डिपार्टमेंट है और क्या है, और हमारे पास एक और डिपार्टमेंट था उसका नाम क्या है दोस्तों, आ, सेल्स हो गया, परचेज हो गया और M works in the department which maximum number person, ठीक है, कहीं दिख रहा है, परचेज हो गया, सेल्स हो गया, and where is the third one, तीसरा वाला डिपार्टमेंट क्या था, चलिए एक बार देख लेते हैं यहाँ फटाफट, दैट इज मैन्युफैक्चरिंग, ठीक है, सेल्स, परचेज और मैन्युफैक्चरिंग, फिर से लिख दे रहा हूँ, ये है सेल्स, जो लोग सेकंड स्लाइड पे हैं उनके लिए, परचेज और मैन्युफैक्चरिंग। अब आप इस टेबल को जब बना लेते हो तो अरेंजमेंट आपके लिए आसान हो जाता है, इसलिए हमेशा टेबल के थ्रू क्वेश्चन ऐसे क्लासिफिकेशन, डेट, मंथ, पजल के सॉल्व करें। अब जैसे इसको सॉल्व कीजिए।
तो देखिए इसमें अब क्या है, कहता है कि जे जो होगा ना तो सेल्स डिपार्टमेंट में होगा ना तो एल के साथ होगा, ठीक है। J neither works in sales department, यानी जे यहाँ नहीं आ सकता, और ना वो किसके साथ नहीं होगा, एल के साथ वो काम भी नहीं करेगा। दो बातें कही गई, ठीक है, यानी ये जे के लिए बात हुई कि वो इस डिपार्टमेंट में नहीं है और ये एल के साथ नहीं है। तो दो बात हो सकती है इसकी, तो जे होगा क्या परचेज में या तो मैन्युफैक्चरिंग। लेकिन आगे क्या बोल रहा है, Q works along with L but not in purchase department. Q L के साथ काम करेगा लेकिन वो परचेज डिपार्टमेंट नहीं, तो सेल्स या मैन्युफैक्चरिंग हो सकता है। फिर क्या कहता है, ये जो ओ है वो ना तो जे के साथ काम करेगा ना तो क्यू के साथ काम करेगा, whereas only two more person work along with O, यानी ओ के साथ और दो लोग काम करेंगे, टोटल तीन, यानी ये जहां होगा मैक्सिमम इसके साथ और दो लोग होंगे। फिर M works in the department which is having maximum number of person, यानी कि ओ के साथ एम नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि एम में चार लोगों में, एम के साथ और तीन लोग, मैक्सिमम मतलब चार जाएगा, तीन एक जगह हुआ तो अब तीन एक जगह हुआ तो पॉसिबिलिटी चार तीन की ही बची, तीन तीन चार, तो एम तीन लोगों के साथ और होगा, यानी एम के साथ चार, एम के जोड़ के चार लोग होंगे वो जोड़ के, ठीक है। अब कहता है M work in the department which has maximum number of person along with I, तो एम आई के साथ काम करेगा। अभी मुझे कोई डिपार्टमेंट मिल नहीं रहा है, ठीक है, but not in sales department, तो एम सेल्स में नहीं जाएगा तो परचेज मैन्युफैक्चरिंग में जा सकता है। फिर क्या कहता है, N works along with P, N P के साथ काम करेगा लेकिन ओ और क्यू के साथ काम नहीं करेगा, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है एम आई के साथ ही करेगा, लेकिन फिर कुछ भी डिपार्टमेंट से रिलेटेड नहीं मिला। अब कैसे सॉल्व करें, ध्यान दीजिए। क्या बोला था उसने कि जे सेल्स में नहीं होगा, ठीक है, और क्यू परचेज में नहीं होगा। तो अगर मैं ऐसे दो पॉसिबिलिटी लूँ कि क्यू एल मान लीजिए सेल्स में है, ठीक है बॉस, या फिर क्यू एल मान लेते हैं मैन्युफैक्चरिंग में है, क्योंकि वो परचेज में नहीं हो सकता, ठीक है। तो उस हिसाब से अब मैं जे को यहाँ तो नहीं ले सकता, जे या तो यहाँ या तो यहाँ आएगा। उस हिसाब से मुझे जे को यहाँ नहीं डालना है तो इसमें ही सिर्फ जे आएगा, क्योंकि भाई एल के साथ वो काम नहीं कर सक-, कर सकता, सेल्स में नहीं जा सकता। अभी दो पॉसिबिलिटी जे की है, ठीक है। ओ जे और क्यू के साथ काम नहीं करेगा, तो देखिए इस केस में तो ओ हंड्रेड परसेंट यहीं आएगा और इसके साथ और दो लोग होंगे, ठीक।
नेक्स्ट लाइन क्या है, इसमें अभी भी मेरे को डाउट डाउटफुल है कि क्या हो सकता है। देखिए, O neither work with J और nor Q, whereas only two person work along with J. M work in a maximum वाला वो बात कह गया, बट नॉट इन सेल्स, तो एम सेल्स में नहीं होगा। तो भाई एम सेल्स में नहीं होगा तो कहाँ होगा? अगर मैं ध्यान से देखूं तो मुझे एम और आई को कहाँ कहाँ रखना है, तो एक संभावना हो सकती है कि वो परचेज में हो जाए तो एम आई यहाँ रख दूँ मैं, ठीक। N work along with P but not with O Q, तो देखिए ये वाली कहानी यहाँ बन नहीं सकती, तो अब यहाँ ओ क्यू यहीं पर, सॉरी कौन सा है, एन पी, एन पी यहीं आएगा। अब जब एन पी यहाँ आएगा इस केस में, तो जो ये एम आई है वो मैक्सिमम वैल्यू जाएगी, तो ये यहीं आ सकती है यहाँ पर, क्योंकि वहाँ तो दो ही लोग मैक्सिमम जा सकते हैं। तो ये बनेगा क्यू एल एम आई, ये बनेगा जे एन पी, और ओ के साथ और जो दो लोग हैं वो सेट हो जाएंगे। तो वो जो दो लोग हैं उनका नाम क्या है अगर उसको ढूंढा जाए तो यहाँ पर हमारे पास जे हो चुका है, एल हो चुका है, ओ हो चुका है, आ, एम को हमने सेट कर रखा है। अब कहाँ से शुरुआत हुई थी वो दो लोगों का नाम आप यहाँ पुट कर सकते हो। तो देखो एक बार पढ़ के क्या इस डेटा से आपको कोई कन्फ्लिक्ट नज़र आ रहा है। जैसे J neither works in sales department nor with L, ठीक है। Q works along with L but not in purchase department, ठीक है। O neither work with J और क्यू, ठीक है। Whereas only two person work along with O, ठीक है। M works in the department with maximum number of person चार, वो भी ठीक है, बट नॉट इन सेल्स नहीं है। N works along with P but not with O और क्यू, तो हमारा ये पूरा का पूरा अरेंजमेंट सही हो गया। तो ये दूसरी पॉसिबिलिटी उठाना नहीं पड़ेगा। यहाँ जो दो लोग हैं उनको हम जो बचे हुए डेटा है वो पीछे से उठाकर पुट कर देंगे। अब इस पे जो आधारित क्वेश्चन है उसको आप देख लीजिए। Who among the following person works in the manufacturing department? Manufacturing department में कौन था? तो आप उधर देख सकते थे एम आई, मेरे ख्याल से एम आई क्यू एल करके थे, ये चार लोग थे। तो आपका आंसर यहाँ पर एल आएगा, क्योंकि ओ पी तो उधर चले गए, आर भी इधर नहीं थे, उधर ओ के साथ मेरे ख्याल से वो ओ पी आर एक साथ चल रहे थे। तो ये चेक करिए और आंसर देखिए यही आएगा कि भाई जो एल है वो मैन्युफैक्चरिंग डिपार्टमेंट में है। ये क्वेश्चन जो है वो क्या है, डे बेस, डेट और मंथ बेस्ड है। क्या है ये भी क्वेश्चन बहुत बार पूछा जा रहा है, मंथ प्लस डेट। क्या लिखा है, ten person attending conference on two different days, nine eleven Jan month क्या क्या है, जनवरी है, मई है, अगस्त है, अक्टूबर है, दिसंबर है, ठीक। तो हम जनवरी उठाएंगे, मई को उठाएंगे, अगस्त, अक्टूबर, दिसंबर, ये उठा लेते हैं।
जनवरी है, मई है, अगस्त है, अक्टूबर है और दिसंबर है, यही था। चेक कर लीजिएगा एक बार। और इसमें दो दो दिन हैं, नौ और ग्यारह, नौ और ग्यारह, ऐसे सब में दो दो दिन हैं, नौ और ग्यारह करके। कुल मिला के हमारे दस लोग हो जाएंगे। अब इसी में हमें अरेंज करना है लोगों को, जो डेटा दिया गया है उस हिसाब से। तो फटाफट जितनी पॉसिबिलिटीज़ बन सकती हैं वो आप बनाकर सॉल्व करके बताइए ज़रा आंसर क्या होगा। भाई कह रहा है T attends three person before N who attends after August. तो आफ्टर अगस्त का मतलब है कि चार संभावना है भाई, आफ्टर अगस्त अक्टूबर भी हो सकता है, दिसंबर भी हो सकता है, है ना। तो वो संभावनाओं को आप देखेंगे और एन को आप यहाँ रखेंगे तो टी अटेंड थ्री बिफोर, यहाँ रखेंगे three before, three before, three before, बहुत सारी possibility. U attends immediately after N भी बोलता है, तो एक संभावना एटलीस्ट कैंसिल हो जाएगी कि यहाँ भी रख सकते हो आप, या फिर ऐसे रख सकते हो, या फिर ऐसे रख सकते हो, ठीक है। चलो सॉल्व करके बताओ आप, बहुत लंबा डेटा है, टाइम कंज्यूमिंग हो सकता है आंसर निकाल। चलिए इसको बनाते हैं, पॉसिबिलिटी ले लेते हैं। तो U attends immediately after N है, तो यहाँ एन यू कर दो एक, अगर ये पहली पॉसिबिलिटी है तो। तो थ्री बिफोर है ना, तो वन टू थ्री यहाँ पर टी आ जाएगा। अगर मैं ये लेता हूँ तो वन टू थ्री यहाँ पर टी आ जाएगा। और एक पॉसिबिलिटी इसकी जो बनती है वो ये है कि अगर मान लीजिए कि मैं यहाँ पर यू और एन कर दूँ, एक दो तीन, सॉरी ये तो सेम ही हो गई, एक और बन सकता है क्योंकि अक्टूबर आफ्टर अगस्त कुछ भी हो सकता है ना, ये तो डेटा दिया नहीं उसने, तो यहाँ पर भी ये हो सकता है ऐसे, तो इस हिसाब से यहाँ टी हो जाएगा। अब क्या बोल रहा है कि the number of person attends the person attending before U is same as attending after R. तो इस केस में आर यहाँ होगा, इस केस में आर यहाँ होगा और इस केस में आर यहाँ होगा, ठीक है। अभी भी सब बन रहा है। आगे the number of person attending between T and R is one less the number of attending between U and S. तो देखिए यहाँ पर एक दो तीन चार, वो क्या है, वन लेस है देन यू एस। तो अगर चार है तो यू एस में पाँच होना चाहिए, एक दो तीन चार पाँच, यानी एस यहाँ आएगा। इस केस में एक दो है तो one less than U U S, U R और एस होना चाहिए, तो यहाँ तीन, एक दो तीन, ये पॉसिबल नहीं होगा, कट गया। यहाँ देखिए कोई भी नहीं, तो यू एस का मतलब इधर भी हो सकता है, इधर भी हो सकता है भाई, क्योंकि ये तो बोला नहीं है कि किधर होना चाहिए। एक ये संभावना बनेगी और जो दूसरी पॉसिबिलिटी, पॉसिबिलिटी बनेगी उसकी वो भी बना लीजिए फटाफट।
यहाँ पर यू एन है, यहाँ पर एस हो जाएगा और ये आर टी ऐसे बना हुआ है तो ये बना रहेगा, ठीक। तो अभी भी तीन पॉसिबिलिटीज़ हैं अपने पास। आगे एस अटेंड्स आफ्टर यू, बस तो ये वाली कहानी तो समाप्त हो गई। यहाँ पर भी देखिए एस अटेंड्स आफ्टर यू है तो ये भी कहानी समाप्त हो गई, ये बच रही है, चलो तो ये अच्छा है, यही मिल जाएगा। O attends four person after L, और क्या कहता है आफ्टर एल, तो ओ आफ्टर एल होगा वो भी चार पर्सन। तो एल को यहाँ रखें तो एक दो तीन चार पॉसिबल है, एल को यहाँ रखें तो एक दो तीन चार नहीं पॉसिबल है, यहाँ पर भी नहीं है तो एल को यहाँ रखें तो एक दो तीन चार और ओ यहाँ आ जाएगा, ठीक है। O and S are attending in different months, बिल्कुल ठीक है। फिर क्या बोलता है, the number of person attending between L and N is same as R N P, तो एल एन के बीच में जितना होगा उतना ही आर पी के बीच में होगा। तो अगर देखें तो यहाँ पर एक दो तीन, तो आर और पी के बीच में एक दो तीन, एक मिनट देख लेंगे फिर। एल और एन के बीच में एक दो तीन चार पाँच है, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। तो यहाँ पर आप पी को रख दीजिए, बराबर हो गया। आगे P and Q are attending the conference in different months, ठीक है। तो यहाँ पर क्यू, बट ऑब्वियसली यहाँ क्योंकि जो हमारा पी है वो यहाँ दिसंबर में आ रहा है, तो क्यू इनमें से किसी एक जगह आ सकता है। और कोई डेटा है जिससे हम कट आउट कर सकते हैं क्यू के लिए? तो देखिए टी का हो गया, एन का, एन की भी पॉसिबिलिटी सेट हो गई। The number of person before U R का भी हो गया, the number of person T R less than U S है, एस आफ्टर यू है, ये भी ठीक है। ओ अटेंड्स फोर वो भी ठीक है, ओ एस डिफरेंट मंथ में वो भी ठीक है। The number of person attending between L and N is same as R P, वो भी ठीक है। P and Q attends the conference in different months, तो अगर मैं अगर देखूं डिफरेंट मंथ्स ये बोल रहा है ना, तो यार क्यू की दो संभावनाएं बन रही हैं, यहाँ पर भी बन रही है, यहाँ पर भी बन रही है, क्योंकि वो दोनों डिफरेंट मंथ्स ही हैं। तो ये दोनों डेटा हम फिक्स नहीं कर पा रहे हैं, तो एक और जो बच गया उसको यहाँ सेट कर दो, आपकी वैल्यू आ जाएगी। अब उस हिसाब से जो क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर है, इसको आप सॉल्व करके बता दीजिए। Which of the following month and date does T attends the conference. Okay, चलिए तो अब ये सॉल्व कर लीजिएगा, इसका आंसर बता दीजिएगा। फिर ऐसे और भी शानदार क्वेश्चंस मैं लगातार आप सब तक पहुंचाऊंगा, लेकिन उससे पहले जाने से पहले चाहूँगा कि Embibe ऐप जल्दी से डाउनलोड कर लें। यहाँ पर आप प्रैक्टिस और टेस्ट दे सकते हैं, और ये हमारा Telegram Channel है, यहाँ से भी आप जाकर क्लास के लिंक PDF देख सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट session में फिर, फिर और बेहतरीन क्वेश्चंस पजल का लेकर आऊँगा। तब तक के लिए keep imbibing, we believe in you.
Keep imbibing. We believe in you.